अब सवाल यह है कि सर लॉग टेबल क्या है, तो आइए पहले लॉग टेबल को समझते हैं हम। देखिए लॉग टेबल क्या होता है, मैं इसको पहले आपको एक्सप्लेन कर देता हूं। देखिएगा फॉर एग्जाम्पल कई बार ऐसी नीड होती है आपके पास में कि आपके लिए ये सॉल्व करना आसान है, two raise to power three, आप इसको इजीली सॉल्व कर सकते हैं। ये आपका आंसर आ गया एट, ठीक है। आपके लिए प्रॉब्लम कहां पर है? आपके लिए प्रॉब्लम यह है कि अगर टू रेज टू पावर अगर आपको वन बाय फाइव सॉल्व करना है तो ये आपका रिजल्ट कैसे निकालोगे? Two raise to power one by five क्या होगा? तो फॉर एग्जाम्पल लेते हैं हम यहां पर कि अगर आपको two raise to power two raise to power one by five अगर ऐसे इसको सॉल्व करना है तो कैसे सॉल्व करेंगे आप? तो मान लीजिए ये वैल्यू किसके इक्वल है, ये वैल्यू आपके एक्स के इक्वल है। क्लियर है बच्चे? अब एक्स आप क्या करेंगे, बोथ साइड आप लॉग लेंगे। लॉग क्या करता है, पावर को नीचे उतार देता है। लॉग का काम क्या है, जो कि पावर आपका ऊपर है उसको वो नीचे उतार देता है। तो आप यहां पर अगर आप बोथ साइड टेकिंग लॉग लेंगे, क्योंकि आप अपनी तरफ से आप लॉग बोथ साइड क्यों ले रहे हैं, क्योंकि आप अपनी तरफ से कोई काम कर रहे हैं एक साइड में तो उसके इंपैक्ट को न्यूट्रल करने के लिए आपको दूसरी साइड में भी वो सेम इफेक्ट डालना पड़ेगा। तो इसलिए आप क्या कर रहे हैं यहाँ पर बोथ साइड आप टू रेज टू पावर आपके पास में वन बाय फाइव है, तो यहां पर आपके पास में लॉग लेंगे और यहां पर भी आप अपना लॉग लेंगे, इंपैक्ट न्यूट्रल हो जाएगा। अब सॉल्व करेंगे तो ये क्या कर देगा, ये लॉग एक्स आपका क्या कर देगा, लॉग एक्स बेसिकली आपके पास में ये जो लॉग है इस पावर को नीचे ले आएगा, तो वन बाय फाइव और लॉग टू। अब सवाल है कि लॉग टू है, लॉग टू क्या है? तो बच्चे लॉग टू एक टेबल होगी, एक टेबल आपको मिलेगा एग्जाम्स में, उस टेबल में आप अपने क्या कर सकते हैं, उसमें हर लॉग की log one, log two, log three उसकी वैल्यूज आपको गिवन होगी। तो यहां पर जैसे कि लॉग टू पॉइंट जीरो जीरो, जैसे लॉग आपके पास में टू हो गया तो इसको आप टू पॉइंट जीरो कर सकते हैं, टेन टू समथिंग कुछ ऐसे रहेगा आपका। तो आप क्या कर सकते हैं, आप अपने लॉग टेबल में इसकी वैल्यूज को आप कैलकुलेट कर सकते हैं। तो आप लॉग टेबल में आपको मिलेगा, वहां से इसकी वैल्यू रिप्लेस कर देंगे, वन बाय फाइव से सॉल्व कर देंगे, देन आपके पास में x equals to, but log यहां पर भी है, अब ये लॉग हो जाएगा वन बाय लॉग। ये वन बाय लॉग क्या होता है, तो आपके पास में लॉग टू की वैल्यू तो टेबल से देख के लिख दोगे, बट वन बाय लॉग क्या होता है, इसको हम बोलते हैं एंटी लॉग। जब लॉग डिनोमिनेटर में चला जाता है उसको हम क्या बोलते हैं, एंटी लॉग। अभी सिर्फ सुनते जाइए बस, समझना कुछ नहीं है, सुनना है, इसे हम कहते हैं एंटी लॉग। तो एंटी लॉग लॉग टू। अब आपके लिए क्या होगा बच्चे, लॉग टू की वैल्यू तो आपको कहां से मिल जाएगी, टेबल से, और एंटी लॉग की वैल्यू भी आपको कहां से मिलेगी, एंटी लॉग टेबल से। तो दो टेबल होती है, लॉग टेबल और एंटी लॉग टेबल, ये दोनों टेबल आपको अवेलेबल होगा। तो लॉग टू की वैल्यू आपने रखनी है। क्लियर है बच्चे? ये वन बाय फाइव था, सॉरी।
तो लॉग टू की वैल्यू रखनी है, वन बाय फाइव से सॉल्व करना है, उसके बाद एंटी लॉग की वैल्यू टेबल से देख करके आपको उसको सॉल्व करके आंसर ले देना है। तो यहाँ पर ये जो पावर का आपके सामने इशू था, ये पावर के जो है इशू आपका सॉल्व हो गया। तो ये इंपॉर्टेंस होती है लॉग की। तो आपके क्वेश्चंस में लॉग आएंगे, इसलिए आपको पहले लॉग टेबल को समझना होगा। तो आइए पहले हम लॉग टेबल को समझते हैं। लॉग टेबल बच्चे क्या रहता है आपका, कोई डाउट है तो बच्चे कमेंट में आप जो, जो है करते रहिएगा, मैं ये भी इस पर भी ध्यान रख रहा हूं। अब फॉर एग्जांपल लॉग टेबल देखते कैसे हैं, सवाल ये है। तो फॉर एग्जांपल लॉग वन टू, ये आपको वैल्यू निकालनी है, इस वैल्यू को आप कैसे निकालेंगे? तो सबसे पहले आप ये देखेंगे कि आपके पास वन टू, पहले दो डिजिट जो है ना ये आप ले लीजिए, उसके बाद आपका थ्री है और उसके बाद आपका ये फोर है, ये इसको ऐसे लिखें, ठीक है। इसको बेसिकली हम क्या बोलते हैं, इसको हम बोलते हैं मेन कॉलम, मेन कॉलम, और इसे हम क्या बोलते हैं डिफरेंस, और इसको हम क्या बोलते हैं मीन डिफरेंस। तो मैंने पूरे नंबर को कितने पार्ट्स में डिवाइड कर दिए, मैक्सिमम चार डिजिट का ही आप लॉग वैल्यू निकाल सकते हो। क्लियर है? मैक्सिमम चार डिजिट होना चाहिए और मिनिमम तीन डिजिट होना चाहिए। तो तीन डिजिट का आप लॉग वैल्यू निकाल सकते हो और चार डिजिट का भी लॉग वैल्यू आप निकाल सकते हो। तो पहले मैं चार डिजिट का सिखा देता हूं, फिर मैं आपको तीन डिजिट का भी सिखा दूंगा, ठीक है। तो पहले आप चार डिजिट में देख लीजिए कैसे होगा। ये मेन कॉलम है ट्वेल्व, तो कैसे देखेंगे, लॉग टेबल आपके सामने ये रहा। क्लियर है बच्चे? तो लॉग टेबल में आप किस तरीके से देखेंगे, आपके पास में ट्वेल्व है तो ट्वेल्व ये है ना, तो मेन कॉलम आपका यहाँ पे देखा जाता है, ये आपका होता है मेन कॉलम जो आप देख रहे हैं, ठीक है बच्चे। दिख रहा है आपको, आपके फोन में दिख रहा होगा ये। अगर विजिबिलिटी में प्रॉब्लम है तो मुझे बता दीजिए, मैं दिखा देता हूं आपको। थोड़ा सा इसको बड़ा करता हूं, अभी फिलहाल मैं इसकी वैल्यू निकाल रहा हूं ना। हम्म, पहले देखिएगा क्या है ये, यहाँ पे क्या करना है। और पहले आप इसको समझ लीजिए एक बार, बाद में इसको सेट करेंगे। दिख रहा है सही से आपको वैल्यू? हाँ, अब वैल्यू आपको सही से दिख रहा है। तो मैं बात कर रहा हूँ लॉग आपका पहले ट्वेल्व, तो ट्वेल्व आपको, आपको पहले दो डिजिट कहाँ देखने हैं, मेन कॉलम में। तो ये आपका मेन कॉलम आपका सेलेक्ट हो गया। यहाँ पर क्या हुआ, आपका मेन कॉलम, मेन कॉलम आपका ट्वेल्व आ गया, ठीक है। अब आपके पास में क्या है, लॉग किसकी वैल्यू निकाल रहे हो आप, देखिए जरा, आप लॉग ट्वेल्व पर आप थ्री देख रहे हैं तो आपका डिफरेंस क्या है? थ्री। तो आप इसी में जाएं और यहाँ पे आपका अंदर एंट्री करेंगे थ्री पे, या थ्री ऊपर देखेंगे यहाँ पर मेन कॉलम को यहाँ और डिफरेंस को इसमें देखेंगे। तो इसी में आप जाएंगे और इसमें आप कहाँ जाएंगे, आप थ्री पे जाएंगे, ये आपका थ्री है। क्लियर है? तो आपके पास में क्या आया, ये पॉइंट जीरो एट नाइन नाइन, ये पॉइंट में वैल्यूज होती हैं, सारी वैल्यूज किसमें होती है, पॉइंट में। क्लियर है बच्चे? तो पॉइंट जीरो एट नाइन नाइन, तो लिख लेता हूं मैं इसको। ट्वेल्व पे थ्री क्या निकाला मैंने, पॉइंट जीरो एट नाइन नाइन। अब ये आपके पास में मीन डिफरेंस चार, तो मीन डिफरेंस को आप कहां देखोगे, ये आपके पास में नाइन के बाद जो दोबारा स्टार्ट हो रहा है ना आपका one two three four five, ये यहां, इसको हम क्या बोलते हैं, मीन डिफरेंस। इसको, इसको हम क्या बोलते हैं, मीन डिफरेंस। तो मीन डिफरेंस में क्या है आपका फोर है ना, तो आपको इसी में जाना है, इसी में जाना है और आपको फोर पे रहना है। तो क्या आ रहा है आपका फोर्टीन। तो बस आपको यहां पर क्या करना है, इसमें जो मीन डिफरेंस है उसको आपको ऐड कर देना है। तो कुछ इस तरीके से नौ चार तेरह और आपका एक दस और ग्यारह और एक और ये नौ और ये जीरो। क्लियर है बच्चे, बात समझे? तो आपके पास में वैल्यू कितनी आई आपके पास में जीरो नाइन वन थ्री। अब आप ये देखिएगा ये कितने डिजिट्स हैं टोटल, कितने नंबर ऑफ डिजिट्स पे आप काम कर रहे हैं ये बताएं मुझे, ये कितने नंबर ऑफ डिजिट्स हैं, कितने डिजिट है ये, ये चार डिजिट है। इसमें से आप बस एक माइनस कर दीजिए, कितना हुआ आपका तीन, तो क्या हो जाएगा आपका थ्री पॉइंट ये आपके पास में लॉग वन टू थ्री फोर की वैल्यू आई है। ये बात आपको समझ में आई, कैसे निकालेंगे, कोई डाउट? तो बस ट्वेल्व को आपने देख लिया, उसमें आप तीन पे गए और आपने वैल्यू लिख दी, और जो चौथे का है उस वैल्यू को आपने ऐड कर देना है। क्लियर है? अब एग्जांपल लेते हैं यहाँ पर कि आपको वन टू थ्री फोर की आपको वैल्यू निकालनी है, तो ये कैसे निकालेंगे आप? सिंपल वैसे ही रहने वाला है आपके लिए कि आप जो है वन टू थ्री पहले ट्वेल्व पे जाएंगे, फिर थ्री पे जाएंगे, तो ट्वेल्व थ्री पे वैल्यू क्या मिलेगी आपको, ट्वेल्व थ्री पे आपको यही वैल्यू आपको मिलेगी ना, जीरो सेम है ना ये आपके पास। पॉइंट आ गया, अब सोच रहे हैं सर पॉइंट का हम क्या करें, सर पॉइंट आ गया, पॉइंट को आप अवॉइड कर दो और क्या करोगे, बिल्कुल बुरी तरीके से आप अवॉइड करो पॉइंट को, आप मानो ही मत के पॉइंट है, आप वन टू थ्री फोर लेके चलो। चलिए मैं इसको एज कंसिडर कर रहा हूं, क्या ये वन टू थ्री फोर, ठीक है। चलिए इसकी लॉग वैल्यू निकालते हैं। अब इसकी लॉग वैल्यू निकालेंगे तो वन टू थ्री फोर आप कैसे निकालेंगे, वही ट्वेल्व पे थ्री पे फोर पे जाएंगे तो आपके पास में क्या वैल्यू आ जाएगी, जीरो नाइन वन थ्री। ठीक है बच्चे, क्लियर है। अब देखिएगा ये पॉइंट, ये कितने डिजिट्स हैं, पॉइंट से पहले कितने डिजिट्स हैं, तो पॉइंट से पहले आप यहाँ पर देखते हैं तो पॉइंट से पहले आपको यहाँ पर नजर आता है कि आपके पास में इस पॉइंट से पहले आपका ये कितने डिजिट है, तीन डिजिट है, तो माइनस एक कर दोगे दो, तो यहाँ पर आपके पास में क्या आ गया, ये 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 वैल्यू आ गई, बस। क्लियर है। तो पॉइंट को आप अवॉइड कर सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल और एक एग्जाम्पल ले लेते हैं, जैसे आपके पास में ये है तो पॉइंट को अवॉइड करो, आप वन टू थ्री फोर कंसिडर करो, तो इसकी वैल्यू आपने क्या निकाल दी, ट्वेल्व पे थ्री एंड फोर आपने ऐड करा था, तो आपके पास में zero point zero nine one three ये वैल्यू हमने ऑलरेडी निकाल ली है। अब यहां पर देखिए पॉइंट, अब पॉइंट डिसाइड करते हैं, ठीक है। तो आपके पास कितने पॉइंट से पहले कितने आपके डिजिट्स हैं, तो पॉइंट से पहले आपके दो डिजिट्स हैं, तो इसमें से एक माइनस कर देंगे तो क्या आ जाएगा आपका वन। क्लियर है बच्चे? तो यहां पर आपके पास में पॉइंट से पहले क्या लिखोगे आप, यहाँ पर वन लिखोगे। ठीक है जी, क्लियर है? कोई डाउट किसी बच्चे को? इसी तरीके से आपके पास में इसको भी आप वन टू थ्री फोर लिखें और जीरो नाइन वन थ्री इसकी वैल्यू है पॉइंट, और पॉइंट से पहले क्या आएगा, ये एक है ना, इसमें से एक माइनस करेंगे तो आपके पास में क्या आ जाएगा, जीरो, तो ये value zero point zero nine one three आ जाएगा। सिमिलर यहाँ पर आपके पास में इसको वन टू थ्री फोर ही कंसिडर करें, वैल्यू निकालोगे जीरो नाइन वन थ्री पॉइंट। अब यहाँ पे जीरो है, जीरो में से एक माइनस करेंगे तो माइनस का एक हो जाएगा, दिस वन। बात समझिए बच्चे, क्लियर है? तो उम्मीद करता हूं कि आपको चार डिजिट में और आपको डेसिमल में आपको पॉइंट निकालना आ गया है। क्लियर है? तो पहले एक नॉर्मल नंबर में, उसके बाद मैंने आपको डेसिमल में सिखा दिया। अब सवाल है तीन डिजिट में अगर आपको लॉग निकालना हो तो आप किस तरीके से आप निकालेंगे तीन डिजिट में लॉग। एग्जाम्पल कुछ ले लेते हैं इसमें और भी हम, कि आपको वैल्यू निकालनी है लॉग वन फोर फाइव की, लॉग वन फोर फाइव की वैल्यू निकालनी है, ये वैल्यू निकालनी है तो बहुत आसान है। मतलब कि आपको किस पे जाना है, आपको फोर्टीन पे जाना है और फाइव पे जाना है। तो आपके पास में आपको फोर्टीन पे जाना है, आपने किस पे जाना है, फोर्टीन पे जाना है और फाइव पे जाना है, दिस वन। क्लियर है बच्चे? तो क्या हो गया वन सिक्स वन फोर, तो क्या वैल्यू आई one six one six one four. Clear है? इसमें आपके पास में एक है ही नहीं एक्स्ट्रा, तो उसका कुछ करना ही नहीं है हमें। अब कितने डिजिट है, तीन डिजिट है, तो इसमें से एक माइनस कर देंगे तो कितने क्या हो जाएगा, दो। तो ये आपका इसकी लॉग वैल्यू है। क्लियर है बच्चे, बात समझ गए? कोई डाउट? चलिए, अगर मैं आपसे बोलता हूं यहां पर कि आपको यहां पर वैल्यू निकालनी है लॉग तीन डिजिट का आगे, अगर दो डिजिट में हो, like लॉग ट्वेल्व है, तो लॉग ट्वेल्व की वैल्यू कैसे निकालोगे आप? तो आपके, मैंने बताया था लॉग निकालने के लिए कम से कम चार डिजिट होना चाहिए। लॉग की वैल्यू निकालने के लिए कम से कम चार डिजिट हो, या फिर लॉग की वैल्यू निकालने के लिए हमारे पास में तीन डिजिट हो। तो चार डिजिट भी सीख लिया, डेसिमल भी सीख लिया, तीन डिजिट भी सीख लिया। अगर दो डिजिट में हो तो क्या करेंगे? तो बहुत आसान है, इसको तीन डिजिट में बनाने के लिए आप पॉइंट करके जीरो कर सकते हो। क्लियर है बच्चे? क्या करेंगे इसको, इसको आप ऐसे लिख देंगे लॉग, इसको कुछ ऐसे आप लिख सकते हैं, इसको ऐसे भी लिख सकते हैं आप लॉग पॉइंट लगा के जीरो। अब तीन डिजिट में हो गया, तो पॉइंट को आप अवॉइड करो ना, पॉइंट को आप अवॉइड करो। आपके क्या है ट्वेल्व पे जीरो, क्लियर है, ट्वेल्व पे जीरो, तो ट्वेल्व पे आप जाइए जीरो, क्या है zero seven nine two, zero seven nine two point. कितने डिजिट है, दो डिजिट, तो एक डिजिट आ गया। तो बात समझे, दो डिजिट का क्या करेंगे आप, अगर आपको एक डिजिट आप में आपको निकालना है, फॉर एग्जाम्पल आपको निकालना है लॉग फाइव की वैल्यू, सीख लीजिए इस चीज को, आज इंपॉर्टेंट है आपके लिए। एक बार सीख लेंगे फिर हर बार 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 बीच बीच में आता रहेगा, तो बार बार सीखने की जरूरत आपको नहीं पड़ेगी। क्लियर है?
हाँ जी, देखें जरा, लॉग फाइव की वैल्यू अगर आप निकालते हैं तो कैसे निकालेंगे? ये तो भैया तीन डिजिट तो मिनिमम रिक्वायरमेंट है, तो आप इसको पॉइंट करके दो जीरो लगा दो। तो आप किस पे देखोगे? आप पचास पे जीरो देखोगे, ठीक है जी। तो पचास पे आप जीरो देख सकते हैं यहाँ पर। तो पचास पे जीरो अगर आप देखते हैं, इसको थोड़ा सा और छोटा करता हूं मैं अब, ये मैं दोबारा से अरेंज करके आपको अवेलेबल करवा दूंगा। पचास पे जीरो तो क्या आपके पास में आया? Six nine nine zero, six nine six nine nine zero. और कितने डिजिट है? एक, एक डिजिट है, इसमें से एक माइनस कर दोगे तो क्या जाएगा? जीरो, दिस वन। तो ये इसकी वैल्यू आई। तो बच्चे उम्मीद करता हूं कि अब आप लॉग की वैल्यू निकाल सकते हो। चार डिजिट है तब भी डेसिमल है, तब भी दो डिजिट है, तब भी तीन डिजिट है, तब भी एक डिजिट है, तब भी। तो लॉग की वैल्यू निकालने में किसी कोई प्रॉब्लम नहीं आनी चाहिए। वीडियो को आपको दोबारा देखना पड़ेगा। मैं मानता हूं लॉग ऐसा एक टॉपिक है कि कैसे देखें, जब तक खुद करके नहीं देखेंगे तो आपको ये चीज़ समझ में नहीं आएंगी। तो एक बार वीडियो को दोबारा देखिएगा तो आपको समझ में आएगा। ये बात कर रहा हूं मैं लॉग की, मैंने कुछ वैल्यू भी निकाला है। अब मैं बात कर, करता हूं बच्चे यहाँ पर एंटी लॉग की। एंटी लॉग की भी रिक्वायरमेंट होगी आपको कि एंटी लॉग क्या होता है। देखिए बच्चे, एंटी लॉग की अगर मैं बात करता हूं, फाइंड द वैल्यू ऑफ, ये आपके पास में एंटी लॉग, तो 0.1829 या फिर आपके पास में 3.72, आपके पास में 51। एंटी लॉग की वैल्यू, तो एंटी लॉग की वैल्यू निकालने के लिए आपके पास में एंटी लॉग का एक टेबल होगा। एंटी लॉग की वैल्यू कभी भी निकालते हैं तो एंटी लॉग का एक टेबल होगा, और वैसे ही टेबल देखना है जैसे कि आपने लॉग का टेबल देखा। फॉर एग्जाम्पल आपको ये देखना है, पॉइंट वन छोड़ो, आप इसको को ये मान के चलिए क्या है आपका 1829, ये इसको एज अ कंसिडर कर लो। तो 18 पे 2 फिर 9 देखना है आपने एंटी लॉग में। तो मैं यहां पर देखता हूं 18 पे, ये 18 पे 2, तो ये तो आपके पास में 1 है, ये 2, 18 पे 2, 15 21, क्या है यहां पर मेरे पास में इसकी वैल्यू 15 21। अब 18 पे 2 देख लिया, अब 9 पे जाता हूं मैं, इसका मीन डिफरेंस पे 9 पे मेरे पास में आ, कौन सा लिया मैंने, 18 पे 2, 18 पे जाते हैं और ये 18 पे 9, क्या है ये 9, 3 है, ठीक है बच्चे। तो यहां पर मैं इसमें 3 ऐड कर देता हूं, पहले की तरह देखा ना मैंने, क्लियर है। तो आपके पास में क्या आ गया, 4 2 5 और 1। अब आपको बस सब कुछ तो वही था कि आप जो है 18 पे गए, उसके बाद आप दूसरे पे गए, वो वैल्यू लिख लिया आपने, उसके बाद आप 9 पे गए तो उस वैल्यू को लिख करके आपने ऐड कर दिया, तो पहले करा, कुछ भी चेंज नहीं हुआ, बस एक चेंज अब यहां होगा। क्या होगा कि आप देखिएगा पॉइंट से पहले क्या है, पॉइंट से पहले क्या है, पॉइंट से पहले क्या है बताएंगे, 0 है, इसमें प्लस वन कर दें, और क्या आएगा आपके पास में, एक आएगा। क्लियर है? ये बताता है कि कितने डिजिट्स के बाद पॉइंट लगाना है। ये क्या बताएगा, कितने डिजिट्स का पॉइंट लगाना है। तो एक डिजिट का पॉइंट लगाना है, तो ये दिस वन, तो ये आपका एंटी लॉग हो गया। क्लियर है बच्चे, बात समझे? किसी बच्चे को डाउट? तो इसी तरीके से आपके पास में यहाँ पर ये वैल्यू है। तो बेसिकली अब ये वैल्यू है तो आपके पास आप तो कहोगे सर ये पाँच डिजिट में आ गया। नहीं बच्चे, पाँच डिजिट में आपका ये आप कह रहे हो कि पाँच डिजिट में आ गया, तो आपको पॉइंट के बाद वाले पे फोकस करना है। 72 पे 5, तो आपको 72 पे आपको 5 पे जाना है। तो 72 पे 0 1 2 3 4 5, तो आपके पास है 5309, 5309। क्लियर है बच्चे? तो आपके पास में क्या आया यहाँ पर, आपके पास में यहाँ पर आया 5309, और उसके बाद आपके पास में 1 पे भी जाना है। इसमें 72 पे आप आ गए 5 पे, और उसके बाद आपको 1 पे भी जाना है। तो 1 पे क्या 1 है, तो 1 पे आपका ये 1 है, तो इसमें आप क्या करो 1 ऐड कर दो, तो क्या रिजल्ट बना आपका, आपका रिजल्ट बना 0 1 3 और 5, तो आपका रिजल्ट क्या बना 5310। अब देखिएगा पॉइंट से पहले क्या है आपका, पॉइंट से पहले क्या है, 3 है, इसमें प्लस 1 करो तो क्या हो जाएगा 4, तो 4 डिजिट का पॉइंट लगेगा दिस वन। क्लियर है बच्चे, बात समझे? तो एंटी लॉग की वैल्यू आप ऐसे निकालते हैं। तो लॉग की वैल्यू सीख लिया आपने, आपने एंटी लॉग की वैल्यू सीख लिया आपने। अगर आपने इतना सीख लिया तो आगे चल कर करके आपने लॉग का इंपॉर्टेंस समझा कि लॉग क्यों हम यूज करते हैं, ताकि वो जो पावर है इसको हम सॉल्व नहीं कर पा रहे हैं, लॉग की हेल्प से हम उसको सॉल्व कर पाएंगे। पहली चीज ये, कैलकुलेटर से भी हम पावर वन बाय फाइव, वन बाय एट हम सॉल्व कर सकते हैं, नो डाउट। वो भी मैं टाइम टू टाइम क्वेश्चंस में आपको सिखाऊंगा कि कैलकुलेटर से किस तरीके से आपको लॉग की वैल्यू निकालनी है, ठीक है। लेकिन फिलहाल आपको एग्जाम में टेबल होगा, टेबल से करना पड़ेगा, वैल्यू देखनी पड़ेगी, लिखना पड़ेगा, वो आप देख लीजिए। डायरेक्ट वैल्यू लिख देंगे, मार्क्स आपके कटेंगे। तो यहाँ पर आपको पता लगा लॉग कब रखते हैं, ऐसे पावर इसको सॉल्व कर पाना डिफिकल्ट है, पावर आपका one by eight, one by twelve है, वहां पर आप इजीली लॉग बोथ साइड लेकर के पावर को नीचे उतार करके आप फिर लॉग टेबल का यूज करके लॉग की वैल्यू रिप्लेस कर सकते हैं। लॉग टेबल देखते कैसे हैं, मैंने लॉग बता दिया आपको, 4 डिजिट में, 3 डिजिट में, 2 डिजिट में, 1 डिजिट में। और एंटी लॉग टेबल कैसे देखते हैं मैंने आपको वो भी बता दिया, आपको दोबारा वीडियो देखने की जरूरत नीड, जरूर नीड पड़ेगी। क्लियर है भाई, समझ में आया आपको? उसमें ब्लर आ रहा होगा बट कोई नहीं, मैंने वैल्यू लिख दिया, ये क्लियर होगा। तो अब आपको ये सब कुछ समझ में आ गया है। अब मैं बात करता हूं अपने चैप्टर के इंडेक्स नंबर की। हाँ जी, तो इंडेक्स नंबर की आप इंपॉर्टेंस समझ चुके हो, आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से तो भैया है ही इंपॉर्टेंस, बट प्रैक्टिकल लाइफ में भी इसका एक बहुत बड़ा इंपॉर्टेंस है, हमारी इकोनॉमी के अंदर भी इसका बहुत बड़ा इंपॉर्टेंस है, क्योंकि हम किसी भी तरीके की पॉलिसी, किसी भी तरीके का डिसीजन तब तक नहीं बना पाते हैं जब तक हमें मालूम नहीं हो कि सिचुएशन कहां से कहां तक पहुंच चुकी है। मतलब कि चेंजेस को ऑब्जर्व करना, और चेंजेस किसी इंडिविजुअल का हो तो हम उसको कर सकते हैं, बट एक ग्रुप के चेंजेस हो तो उसको हम कैसे मैनेज करें, तो उसी के लिए आपको इंडेक्स नंबर सिखाया जा रहा है। अब इंडेक्स नंबर को दो पार्ट्स में, बेसिकली पूरे इंडेक्स नंबर को दो पार्ट्स में डिवाइड करा है आपका।
इंडेक्स नंबर को आपका methods of construction index number दो पार्ट में डिवाइड करा है, एक आपका अनवेटेड, एक आपका हो गया वेटेड। अब, अब अनवेटेड क्या होता है? अनवेटेड में है ना, फॉर एग्जांपल वो जो है वो वेटेज की बात नहीं करेगा, अनवेटेड नाम से क्लियर है, वो आपकी किसकी बात करेगा, सिर्फ और सिर्फ प्राइस की बात करेगा। फॉर एग्जाम्पल देखिए दो चीजें होती हैं, अनवेटेड का मतलब क्या होता है, मैं एक आर्टिकल ले रहा था एक्स, मैं अनवेटेड का मतलब समझाता हूं क्या होता है अनवेटेड। मैं एक आर्टिकल ले रहा था एक्स जिसकी प्राइस पहले दस रुपए हुआ करते थे, आज उसकी प्राइस जो है बारह रुपए हो गई। और आर्टिकल कौन सा है मेरा, आर्टिकल कौन सा है मेरा, आर्टिकल मेरा एक्स है। बात समझे? तो अब जो सा आर्टिकल है एक्स आर्टिकल है मेरा, तो इसकी क्या क्वांटिटी की बात कर रहा हूं मैं, क्वांटिटी के ऊपर कोई डिस्कशन ही नहीं है, तो ये क्वांटिटी इसमें है ही नहीं इसकी, तो इसको बोलते हैं अनवेटेड। और एक ये होता है कि मेरे पास में एक्स कमोडिटी है, अगर मैं इसकी क्वांटिटी की बात करूंगा तो क्वांटिटी भी दो तरीके की होती है। पहले कितनी क्वांटिटी ले रहा था क्यू जीरो, अब कितनी क्वांटिटी ले रहा हूं क्यू वन, पहले क्या प्राइस था पी जीरो, अब क्या प्राइस है पी वन। क्लियर है? पहले मैं जहां पे दस किलो ले रहा था और आज मैं, आज मेरे प्राइस जो है वो, पहले जो प्राइस है वो बीस रुपये हुआ करता था, अब प्राइस जो है वो पच्चीस रुपये हो गया, अब क्वांटिटी मैं आठ ले पा रहा हूँ। तो कुल मिलाकर के कमोडिटी की क्वांटिटी भी मेंशन होगी, उसको बोलते हैं वेटेज। तो अनवेटेज में सिर्फ प्राइस पे बात होगी, उसकी क्वांटिटी मिसिंग होगा। और एक होता है वेटेज। तो वेटेज पे जब आएंगे तब मैं डिटेल में इस पर चर्चा करूंगा। वेटेड पे बात करता हूं मैं आपसे अनवेटेड पे। तो अनवेटेड में इसका जो है वेटेड गिवन नहीं होगा, क्वांटिटी मेंशन नहीं होगा, सिर्फ प्राइस पे क्वेश्चन चलेगा। क्लियर है? अब बात करते हैं प्राइस की, अनवेटेड की। तो अनवेटेड को भी कैलकुलेट करने के दो मेथड्स हैं आपके पास में। एक है सिंपल एग्रीगेटिव मेथड। सिंपल का मतलब साधारण ही है, एग्रीगेटिव मेथड मतलब आप एग्रीगेट करो और आप अपना चेंज को ऑब्जर्व कर लो। आप बोलोगे सर कैसे, चलिए देखते हैं, क्वेश्चन से देखते हैं सिंपल एग्रीगेटिव मेथड क्या होता है। फॉर एग्जाम्पल आपके पास में ये एक क्वेश्चन है, इसको मैं सिंपल एग्रीगेटिव मेथड के थ्रू सॉल्व कर रहा हूं। तो सिंपल एग्रीगेटिव मेथड क्या रहता है बच्चे, कि मेरे पास में सबसे पहले ये जो आप देख पा रहे हैं यहाँ पर जो आपका प्राइस है, ये आपके पास में ये दो हज़ार दस का प्राइस, दो हज़ार तेरह का प्राइस है, तो ये आपका बेस ईयर हो गया, इसको मैं लिखूंगा पी जीरो, ठीक है। ये करंट ईयर प्राइस होगी, इसको लिखूंगा मैं पी वन। तो यहां पर एक काम कर लेते हैं, हम देखते हैं कि हमारे पास में commodity A B C D E पे पहले कितना खर्च हो जाया करता था, इन पांचों कमोडिटी को लेने में पहले कितना खर्च हो जाया करता था, तो मतलब इनका सम करना पड़ेगा। तो समीशन ऑफ मैं क्या कर रहा हूं, पी जीरो कर रहा हूं। तो इस पांचों कमोडिटी को लेने में कितना खर्च होता था मेरा, तो मैं पांच और पांच दस, दस और छह सोलह और एक कैरी कर देता हूं चार, और ये आपके पास में दो छह, छह और नौ पंद्रह, और ये सोलह, सोलह और आपका नौ पच्चीस। तो पहले मुझे इस पे two fifty six rupees expend करता था मैं इन पांचों आर्टिकल पे। आज की डेट पे करंट की मैं बात करूं तो आज मेरा कितना खर्च हो रहा है करंट में, तो मैं इसको सॉल्व करता हूं तो जीरो आठ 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 सोलह से डायरेक्ट ही हमारे पास कैलकुलेटर है तो कर लेते हैं कैलकुलेटर यूज, आपको कैलकुलेटर तो अलाउ है ही। तो क्या है आपका forty plus twenty eight plus one zero eight plus twenty four plus one twenty, this one three twenty. क्या करा आपने? आपने समीशन करा। किसका समीशन करा आपने? पी वन का करा। बहुत सिंपल है। अब आपके पास में, अब आप क्या करोगे कि आज मेरे पास में मेरे कुल जो मेरा एक्सपेंडिचर है, कुल मैं इन पांच कमोडिटी पे तीन सौ बीस रुपए खर्च कर रहा हूं, और पहले मैं इसमें दो सौ छप्पन रुपए खर्च किया करता था पांचों पर, तो अब मेरा पहले का कितने टाइम्स हो गया तो इससे निकल जाएगा, बट अब कितना परसेंट हो गया तो वो मेरा हंड्रेड होगा। क्लियर है? हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर दूंगा तो परसेंटेज में आ जाएगा आपका ये। तो तीन सौ बीस divided by two fifty six into one twenty five, तो कितना हो गया ये रिजल्ट? इसको लिखते कैसे, रिप्रेजेंट कैसे करते हैं? इसको हम इंडेक्स नंबर को पी जीरो वन से रिप्रेजेंट करेंगे, ठीक है। जीरो इसको जिससे कंपेयर कर रहे हैं और जिसकी बात हो रही है, तो पी जीरो वन आप सॉल्व करेंगे इसको तो आपका वन ट्वेंटी फाइव आया। तो मतलब ये परसेंटेज में होता है कि पहले जितना आप एक्सपेंस करते थे, किसकी ट्रिक की बात कर रहे हैं आप? उसके लॉग की वैल्यू की। हाँ उसकी ट्रिक है, मैं आपको ट्रिक शेयर करूंगा क्वेश्चन में, ज्योमेट्रिक मीन में ट्रिक से सॉल्व करवाऊंगा। तो अभी आप फिलहाल प्रोसेस को फॉलो करें। तो आपके पास में क्या हो गया, ये आपके पास में क्या है, आपने क्या करा यहाँ पर एग्रीगेट करा और आपस में कंपेयर कर लिया, तो एग्रीगेटिव मेथड हो गया। वो भी बड़ा सिंपल है, तो इसलिए इस मेथड का नाम क्या होता है, इस मेथड का नाम होता है सिंपल एग्रीगेटिव मेथड। ठीक है बच्चे, क्लियर है? आपको अपने सिलेबस में हर चीज कवर करना पड़ेगा, जीरो से लेकर एडवांस तक। कई बार पेपर इतना जीरो लेवल आ जाता है कि हम एडवांस प्रिपेयर कर लेते हैं, जीरो को हम अवॉइड कर देते हैं, पेपर पूरा जीरो से भरा हुआ रहता है और वहां पे क्वेश्चन मिस हो जाते हैं, बहुत सारे मिस हो जाते हैं। कई बार पेपर ऐसा आता है कि हम इतने बेसिक पे रहते हैं कि एडवांस पेपर बन के आता है और वहां पे क्वेश्चन पूरा स्किप होता है। तो बेस्ट तरीका क्या है, जीरो टू एडवांस सब कुछ आपको सीख के चलना है। अब बात करता हूं बच्चे में simple average of relative method. अब यहां पर एक, एक वर्ड यूज आया है कि simple average of relative method. अब एवरेज की मैं बात करता हूं अगर, तो एवरेज की बात करेंगे तो यहां पर आपके जो है एवरेज बेसिकली दो तरीके के होते हैं। बात मैं एवरेज की कर रहा हूं, तो आपका जो एवरेज है, एवरेज बच्चे बेसिकली आपका क्या होता है, एवरेज दो तरीके का होता है। एक एवरेज आपका होता है अर्थमेटिक मीन और एक आपका होता है ज्योमेट्रिक मीन। अब सवाल यह है कि सर आपके पास में एवरेज, अब मैं दोनों के ऊपर बात कर, कर ही रहा हूं तो थोड़ा डिटेल में लेके चलता हूं। ये क्वेश्चन हो गया ना आपका, बात मैं करता हूं यहां पर एवरेज की। चलिए फिर आज मैं थोड़ा सा ना आज कंटेंट को लेकर के वो जो है अपलोड नहीं हो पाया था, जहां से कंटेंट आपका आगे इस पर शेयर होना था, तो अपलोडिंग अपलोडिंग का वेट करते करते टाइम फिर पाँच से सवा पाँच, सवा पाँच इतना लेट हुआ। मैंने अगली क्लासेस पे फिर डिले करी मैंने आज। अब कल जो नेक्स्ट क्लासेस होंगी उस नेक्स्ट क्लासेस में मैं आपको जो है समझाऊंगा Simple average of relative method, but आप इसको रिवाइज करके आइएगा। क्लियर है? इजी है, आसान है, सब कुछ ठीक है। आपके एग्जाम्स में फुल मार्क्स आप ला सकते हो इसके अंदर। कैलकुलेटर आपके पास में है, एक होता है कैलकुलेशन मिस्टेक, तो वो उसका कोई चांस है नहीं। क्लियर है? स्टैट्स में प्रॉब्लम क्या आती थी? बड़े बड़े नंबरों का रूट निकालना, बड़े बड़े नंबर को मल्टीप्लाई करना, डेसिमल को मल्टीप्लाई करना, जब भी आपने पहले थोड़ा बहुत जब भी किया होगा, पर आप कैलकुलेटर है तो वो प्रॉब्लम तो आपके पास में है ही नहीं। ठीक है, फाइनल आंसर पे आप छोड़ेंगे। क्लियर है? जेके ठकराल बुक को आप फॉलो कर सकते हैं, लेकिन सफिशिएंट आप जेके ठकराल आपकी प्रैक्टिस के लिए, कॉन्फिडेंस के लिए अच्छा है, बट अगर आप टेन ईयर पे ही फोकस रहें तो वो भी आपके लिए सफिशिएंट कंटेंट रहने वाला है। क्लियर है बच्चे? मिलते हैं फिर नेक्स्ट क्लासेस में।